मुंबई हिंदुस्तान का दिल और हिंदुस्तान के इस दिल ने आज तक कई बार से हैं इसकी शुरुआत हुई थी 1993 सीरियल बॉम ब्लास्ट से फिर 2002 बस ब्लास्ट, 2006 ट्रेन ब्लास्ट और 2008 ताज 26 ग्यार मगर मुंबई पर उनका सबसे बड़ा वार अब भी होना बाकी था और इस वार को रोकने की जिम्मेदारी थी मुंबई अंटी टेररिस्म स्कॉर्ट के एक ही उताकी मुंबई पुलिस पासपोर्ट पे रिलिजन देकर गोली नहीं चलाती क्रिमिनल रिकॉर्ड देख कर ठोक दियो हमारी इंटेलिजन्स के हसाब से तुम्हारी तरह 40 लोग और हैं जो लशकर के स्लीपर सेल बन कर हिंदुस्तान में सालों से रह रहे हैं अभी उनका वक्त आया नहीं जब वक्त आएगा तुम्हें उन्हें ढूनने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुझे ढून लिया तेरे बाकी साथियों को भी ढून लेंगे नाइंटी थ्री में एक टन अर्डी एक्स आया था जिसमें से सिफ चार सो किलो इस्तमाल हुआ और पूरा मुंबई हिल गया छे सो किलो आज भी कहीं दफन है हिंदोस्तान ने मेरी किसमत बदली अब मैं हिंदोस्तान की किसमत बददूगा मेरे बच्चे, बीवी, अब्बू को सिंदा चला दिया उन लोगों ने हम आनता हूं कि तुमारे साथ जो कुछ भी हुआ वो गलत था लेकिन तुमने भी तो सैकड़ो मासुमों की जाने ले ली उसका क्या जुख जा जहन में और भी पुनिस आफिसेस अपना काम कर रहे हैं लेकिन कोई भी ड्यूटी के लिए अपनी बच्ची की जान खत्रे में नहीं डालता है इंटलिजिंस प्यूरो की थेरी शायद सही है लशकर का अगला टार्गेट मंबयों का सुर्या वो लोग कब आएंगे यह में नहीं जानता पर वो आएंगे ज़रूर इस बार आएंगे ना तो देख लेंगे सालों को क्या करें सर शिवगर चले ये काम एक ही कमी ना कर सकता है इदर अल्लग लेवल का धनली चल रहे है सर ये लोग साथ गाड़ी में बॉम फिट की हैं जिस गोली से तू मरेगा उसके उपर आईसा बड़े में लिखाऊंगा Made in India अक्षा पबली को मालू है कौन आने वाला है तेरे को नहीं मालू गाड़ी ऐसा हमेशा घुमा की क्यों आता है और तू हर बार हेलिकॉप्टर पर क्यों लटकता है हाँ किसका ज्यादा बड़ा है एंट्री कोई फरक नहीं पड़ता है चलो अभी आप जानते हैं कोन है नाइम खान तीस साल इमानदारी से पुलिस की डूटी किया है इन्होंने और अब इनका बेटा अबास हमारे आंटी टेररिजम स्कौड का एक होनार आफिसर है ये है हिंदुस्तान के मुसल्मान पर्णों में थाप है ओड्यूर्व का आप इस तो कि शबाटाव में आप बेटाव में गुए न मायाओ मझा थारा इक वंदूर्वर्यूर्व पट्रूलिक बेराव स्केर्वर्यूर्यूर्ण।